जय हिंद साथियों, नमस्कार। abhay excel computer लाया है आप सभी के लिए सुबह सुबह धमाकेदार प्रश्नों के साथ ट्रिपल सी की रिवीजन क्लास। जी हां दोस्तों, हर सुबह ट्रिपल सी की रिवीजन क्लास होगी जहां पर आपको मिलेंगे ट्रिपल सी एग्जाम के धमाकेदार प्रश्न। साथ ही साथ एग्जाम से पहले आप abhay excel computer की ट्रिपल सी की 1100 प्रश्नों की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा, क्योंकि वह एकमात्र क्लास आप सभी को ट्रिपल सी एग्जाम टॉप कराने में सक्षम है, तो उसे आप जरूर देख लीजिएगा। और Libreoffice के बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलते हैं, इसीलिए कंप्लीट मैंने Libreoffice की महामैराथन क्लास करा दी है, उसे भी आप देख लीजिएगा। जिन्हें भी ई बुक की आवश्यकता है, हमारी नई ई बुक आप सभी के लिए आ चुकी है, जिस पर प्रेजेंट टाइम पर भारी डिस्काउंट चल रहा है। वीडियो के नीचे लिंक दी गई है, वहां से आप विजिट करिए, डाउनलोड करिए और ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप करिए। साथ ही साथ मॉक टेस्ट के लिए विजिट कर लीजिए W W W dot abhay excel dot com. दीजिए टेस्ट, बनाइए खुद को बेस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं आज की एक क्लास। पहला प्रश्न है आपका, उमंग ऐप ने 2018 में सर्वश्रेष्ठ एम सरकारी सेवा पुरस्कार जीता। उमंग ऐप है क्या? यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में काफी पूछा जाता है। उमंग का फुल फॉर्म क्या होता है, उमंग में एन क्या प्रेजेंट करता है, ये सारे क्वेश्चंस ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो उमंग भारत सरकार के द्वारा जारी किया गया एक ऐप है, जहां पर सरकार की जो भी सेवाएं हैं जिसे गवर्नमेंट अपनी जनता को प्रोवाइड करती है, उन सभी का कलेक्शन उमंग में आपको मिल जाता है। उमंग का फुल फॉर्म आप नोट कर लीजिएगा, the unified mobile application for new age governance. तो यहां पर एन क्या प्रेजेंट कर रहा है, न्यू एज को प्रेजेंट कर रहा है। और यह कथन बिल्कुल सत्य है कि उमंग ऐप को 2018 में best M government service award मिला था। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड ट्रू। एक चीज को आप ध्यान में रखिएगा, ट्रिपल सी एग्जाम में कभी-कभी फर्स्ट ऑप्शन में फॉल्स दे देता है और कभी-कभी ट्रू दे देता है। तो आप एकदम केयरफुल, ठीक है, एकदम ध्यान देकर अपने एग्जाम को दीजिएगा कि फर्स्ट में ट्रू है या फिर फॉल्स है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे सर्वश्रेष्ठ सेवा मॉडल के रूप में जाना जाता है, मीन्स किसे हम सर्वोत्तम सर्विस मॉडल के रूप में जानते हैं। लास्ट चैप्टर ट्रिपल सी का है overview of future skill and cyber security का, जहां पर क्लाउड कंप्यूटिंग एक टॉपिक आपको मिलता है, उसी के अंतर्गत ये सारे टॉपिक्स आपको मिलते हैं। यहां पर ये होगा पी ए ए एस, ठीक है।
तो PaaS का फुल फॉर्म होता है platform as a service, SaaS का फुल फॉर्म होता है software as a service and IaaS का होता है इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। इन तीनों के फुल फॉर्म भी triple c exam में काफी पूछे जाते हैं। तो ये तीनों आपके सर्वोत्तम सर्विस मॉडल कहलाते हैं, इसीलिए इसका राइट आंसर होगा option fourth, all of the above. अब नेक्स्ट, क्लाउड कंप्यूटिंग सिस्टम है, मींस क्लाउड कंप्यूटिंग सिस्टम कैसा है, स्टेटफुल है, रिलायबल है, स्टेटलेस है या फिर कनेक्शन लेस है। तो आपका क्लाउड कंप्यूटिंग सिस्टम बिल्कुल स्टेटलेस सिस्टम होता है। Option third is right. अब नेक्स्ट, क्यूआर कोड बारकोड का एक प्रकार है, मींस क्यूआर कोड इस टाइप ऑफ बारकोड मींस किस टाइप का एक बारकोड होता है। देखिए यहां पर थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाती है। बहुत सारे लोग टू डी को मानते हैं, बहुत सारे लोग थ्री डी को मानते हैं, लेकिन अधिकतर जो थ्री डी बारकोड होते हैं इनको क्यूआर कोड की संज्ञा दी जाती है। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या होगा, थ्री डी होगा। ठीक है, इसके अलावा टू डी भी होता है, लेकिन जो अधिकतर केस है वो थ्री डी का होता है। जो भी थ्री डी बारकोड होते हैं उन्हें क्यूआर कोड की संज्ञा दी जाती है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सुरक्षा पर हमले के खिलाफ पर्यावरण को सुरक्षित करने का कारक नहीं है? Which of the following is not a factor in securing the environment against on attack on security? बताइए। तो सुरक्षित करने के कारक नहीं है पूछा है। तो देखिए हैकर की एजुकेशन मीन्स हैकर की शिक्षा, तो उसका एक कारक हो सकती है। नेटवर्क आर्किटेक्चर भी सुरक्षित करने का एक कारक हो सकता है। सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन भी सुरक्षित करने का एक कारक होगा। लेकिन the business strategy of the company means कोई भी कंपनी है, कंपनी की जो बिजनेस के नियम हैं या फिर जो बिजनेस के लिए वो रूल फॉलो कर रही है या फिर उसकी जो शक्ति है, है ना, जो भी उसका प्लान है, वो पर्यावरण को सुरक्षित करने का कोई कारक नहीं है। पर्यावरण का मतलब ये हमारे एनवायरनमेंट से नहीं है, ये कंप्यूटर के जो साइबर एनवायरनमेंट है उससे है। ठीक है, तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सेकंड। ठीक है, अब नेक्स्ट, Libreoffice राइटर में प्रयुक्त डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या होता है? What is the default font used in LibreOffice Writer? तो यहां पर देखिए हम Libreoffice राइटर को ओपन कर लेते हैं। डिफॉल्ट का मतलब जब आप ओपन करते हैं वहां पर जो भी फॉन्ट आपको दिखाई देती है वही डिफॉल्ट कहलाती है। जैसे यहां पर देखिए क्या है, लिबरेशन सेरिफ। ठीक है, ये आपकी क्या है, डिफॉल्ट फॉन्ट नेम स्टाइल है। यहां पर साइज कितनी होती है तो 12 होती है। ठीक है, याद रखिएगा। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है, स्पेलिंग ये होगी, option first is right. अब नेक्स्ट, What is the shortcut key of demote icon? Icon को डिमोट करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? Alt plus control plus right, alt plus shift plus right, control sorry alt plus control plus left and alt plus shift plus left. दोस्तों एक क्वेश्चन यहां से आपको यह भी मिल सकता है कि डिमोट आइकन का ऑप्शन आपको किस मेनू के अंतर्गत मिलता है। तो सबसे पहले आप ये बताइए कि डिमोट आइकन आपको कहां पर मिलता है। तो ये आपको मिलता है Libreoffice इम्प्रेस में। यहां पर जब आप जाएंगे फॉर्मेट में तो यहां पर देखिए कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं, उसी के अंतर्गत आपको मिलता है लिस्ट का ऑप्शन। लिस्ट में bulleted list, number list, demote और प्रमोट का ऑप्शन मिलता है। तो डिमोट की शॉर्टकट की होती है alt plus shift plus right और प्रमोट की होती है alt plus shift plus left. ठीक है, इन दोनों को आप याद रखिएगा। ऐसे ही मूव डाउन की alt plus shift plus down और मूव अप की alt plus shift plus up होती है। ये किस मेनू में होता है? तो फॉर्मेट मेनू के अंतर्गत पाया जाता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Alt plus shift plus right. एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि अगर गुस्सा हो जाते हैं आप लोग, है ना, थोड़ा सा गलत होता है तो गुस्सा हो जाते हैं। लिस्ट में alt plus shift plus right. ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सेकेंड। अब नेक्स्ट, Libreoffice 6.0 ये वर्जन दे रहा है। ठीक है, Libreoffice का जो वर्जन है 6.0 है, वहां पर कैल्क में जो कॉलम है, कॉलम की मैक्सिमम चौड़ाई कितनी होगी ये आपसे पूछी गई है, वो भी सेंटीमीटर में आपको बताना है। तो मैक्सिमम जो है वो आपकी 100 है। ठीक है, मैक्सिमम 100 सेंटीमीटर कॉलम की चौड़ाई हो सकती है। Option third is right. अब next, what is blog? Blog क्या है? एक ऑनलाइन डेटा डायरी है, एक आर्टिकल है, एक इंस्टेंट मैसेज है, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए ब्लॉग क्या है? तो ब्लॉग एक हिसाब से ऑनलाइन डाटा डायरी होती है जहां पर आप पर डे अपनी डायरी लिखते हैं। जैसे कि आप हमारा ब्लॉग देख सकते हैं W W W dot abhay excel computer dot blogspot dot com. तो वहां पर जो भी कंटेंट्स हैं मैं रेगुलर पोस्ट करता रहता हूं, तो वो क्या है, हमारी एक ऑनलाइन डेटा डायरी होती है। अब नेक्स्ट, A S C double I कितने बिट का होता है? A S C double I है क्या? तो एक अमेरिकन कोड है आपका, और ये कितने बिट का होता है? तो 7 बिट का होता है। कितने का? 7 बिट का आपका ये होता है। कहीं कहीं आपको 8 भी मिल जाएगा, लेकिन राइट आंसर क्या है? 7 है। जब थोड़ा सा इंक्रीज होगा तो 8 हो जाएगा, जब 7 होगा तो वहां पर कैरेक्टर होंगे 128, और जब 8 बिट का होगा तो वहां पर 256 कैरेक्टर हो जाते हैं। दोनों में डिफरेंस है, तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। अब नेक्स्ट, जब आप एक प्रस्तुति खोलते हैं तो कौन सा टैब बाएं पैनल पर उपलब्ध नहीं है? प्रस्तुति का मतलब प्रेजेंटेशन। जब आप प्रेजेंटेशन को ओपन करते हैं तो वहां पर कौन सा टैब बाएं पैनल पर उपलब्ध नहीं होता है? Outline, slides, notes and all of the above. बताइए। तो यहां पर देखिए इंप्रेस ओपन है, ठीक है। तो इंप्रेस जब आपका ओपन है तो यहां पर देखिए आपको स्लाइड मिलता है और आउटलाइन मिलता है, दो चीजें मिलती हैं, एक स्लाइड और आउटलाइन मिलता है, लेकिन यहां पर नोट्स का कोई भी ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है। ये जो है आपका ये स्लाइड पैनल कहलाता है। क्या कहलाता है? स्लाइड पेन, ठीक, याद रखिएगा। इसको जो डॉटेड है इसको हम बोलते हैं प्लेस होल्डर। क्या बोलते हैं? Place holder. तो बाय डिफॉल्ट आपको दो प्लेस होल्डर यहां पर मिलते हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन थर्ड नोट्स, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट, भेजा गया मेल कहां स्टोर होता है? मीन्स जो मेल आप भेज देते हैं वो कहां पर स्टोर होती है? सेंड मेल में, सेंट मेल में, ड्राफ्ट में या फिर आउट बॉक्स में? दोस्तों जो मेल भेजी जा चुकी है वो सेंट मेल में स्टोर होती है, याद रखिएगा। ड्राफ्ट में क्या होता है, जो मेल हम नहीं भेजते हैं, सेव कर देते हैं, वो ड्राफ्ट में होती है। आउटबॉक्स में जो मेल भेजी जा रही है वो स्टोर होती है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अनुभाग स्लाइड लेआउट में मौजूद नहीं है? बताइए। Which of the following section does not exist in a slide layout? तो देखिए स्लाइड लेआउट में आपको टाइटल्स मिलेगा, लिस्ट मिलेगा, चार्ट मिलेगा, लेकिन वहां पर एनिमेशन आपको नहीं मिलेगा। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ एनिमेशन। अब नेक्स्ट, हाफ डुप्लेक्स में डेटा संचार की गति दो दिशात्मक होती है, ट्रू या false? Half duplex, full duplex और सिंप्लेक्स, ये तीन चीजें आपकी यहां पर होती हैं और काफी इंपॉर्टेंट है। तो बिल्कुल सही है, हाफ डुप्लेक्स में डेटा संचार की गति दो दिशात्मक होती है, लेकिन दोनों दिशाओं में एक साथ डाटा नहीं जाता है, एक समय में एक ही दिशा में जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्न में से किसके द्वारा इंटरनेट से एक कंप्यूटर पर काम करते हुए विश्व के किसी भी जगह पर स्थित कंप्यूटर को एक्सेस कर सकते हैं? बताइए। तो ऐसा है आपका टेलनेट। टेलनेट के माध्यम से आप एक कंप्यूटर पर वर्क करते हुए विश्व के किसी भी जगह पर स्थित कोई दूसरा कंप्यूटर है उसे आप आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, रूलर स्लाइड किस ओर प्रदर्शित होती है? बताइए, रूलर कहां मिलता है आपको? तो देखिए रूलर कहां मिलता है, ऊपर मिलता है और बाईं साइड पर मिलता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option third top and left. Ruler क्या करता है? पेज की मार्जिन को सेट करने का काम करता है। एग्जाम में क्वेश्चन में पूछा जाता है कि रूलर का उपयोग क्यों करते हैं, तो पेज की मार्जिन को सेट करने के लिए रूलर का उपयोग किया जाता है। अब नेक्स्ट, बीसीआर क्या है? बताइए, बीसीआर का फुल फॉर्म क्या है? तो बीसीआर का फुल फॉर्म होता है बारकोड रीडर। क्या होता है? Barcode reader. Option second is right. अब नेक्स्ट, पेटीएम संबंधित है वोडाफोन से, एयरटेल से, जियो से या फिर खुद के पर्सनल बैंक से। प्रेजेंट टाइम पर आप सभी सुनते हैं पेटीएम पेमेंट बैंक। तो पेटीएम क्या है? खुद की एक पर्सनल बैंक है। इसका किसी भी सिम से मतलब नहीं है या किसी भी नेटवर्क ऑपरेटर से कोई मतलब नहीं है, ये खुद का एक पर्सनल बैंक है। अब नेक्स्ट, एनिएक के जनक कौन हैं? बताइए। एनिएक आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस क्लास में मैंने इसके बारे में एक्सप्लेन करके आपको समझाया था। एनिएक के जनक कौन है? तो जॉन मुचली और जेपी एकर्ट, ये दोनों लोग हैं एनिएक के जनक। दोनों लोगों ने मिलकर इसकी खोज की थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option fourth, A and B दोनों। अब next, what is ISDN? ISDN क्या है बताइए। Integrated service digital network, international service digital network, integrated system digital network या फिर इंटीग्रेटेड सर्विस डेटा नेटवर्क। बताइए, काफी इंपॉर्टेंट है आपका ये। तो आईएसडीएन का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क। दोस्तों triple c exam में काफी सारे फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं, इसीलिए जो मैंने आपके लिए ई बुक बनाई है जिसकी लिंक मैंने वीडियो के नीचे दे रखी है, वहां पर triple c के कंप्लीट सिलेबस के साथ साथ आपको फुल फॉर्म्स, Libreoffice की शॉर्टकट कीज, लाइनस की कमांड, फाउंडर नेम, एक कंप्लीट पैकेज दिया है जिसको पढ़ के आप आसानी से triple c exam को टॉप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, Libreoffice में न्यूनतम रो और कॉलम की संख्या क्या है? यहां पर पूछा न्यूनतम मतलब मिनिमम कितना हो सकता है। यहां पर देखिए राइटर, कैल्क और इंप्रेस नहीं दिया है, ठीक है। कैल्क में क्या होता है, ऑलरेडी रो और कॉलम होती हैं। रो की संख्या दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर है, ना उससे ज़्यादा होगा ना कम होगा, आप जितनी चाहें यूज कर सकते हैं, वो अलग की बात है। तो यहाँ पर हम इंसर्ट करने वाला देखते हैं कि हम कोई टेबल इंसर्ट करते हैं तो वहां पर रो और कॉलम कितने होते हैं। टेबल इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है, यह भी triple c exam में काफी पूछी जाती है। तो यहाँ पर हम टेबल पर जाएंगे, इंसर्ट टेबल पर क्लिक करेंगे तो कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व होती है।
तो यहाँ पर देखिए अभी नेम में टेबल वन लिखा है। एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि क्या Libreoffice में हम टेबल को अपना नेम दे सकते हैं? तो बिल्कुल सही है, आप जो भी नेम देना चाहते हैं वो नेम यहाँ पर दे सकते हैं। बाय डिफॉल्ट में रो और कॉलम की संख्या कितनी होती है, यह भी triple c exam में पूछा जाता है। तो Libreoffice में बाय डिफॉल्ट रो और कॉलम की संख्या टू टू होती है, मीन्स दो रो और दो कॉलम होते हैं। यहाँ पर मिनिमम करते हैं, देखिए यहाँ पर हम वन करते हैं और वन करते हैं, वन वन पे हमने क्लिक किया और ओके कर दिया, तो यहाँ पर देखिए आपकी एक रो और एक कॉलम आ गया। ठीक है भाई, एक ही है तो एक ही रो एक ही कॉलम होगा, वहां पर कोई डिवाइडेंस नहीं होगी। अब हम ट्राई करते हैं जीरो करके, टेबल पर जाते हैं, इंसर्ट टेबल, यहां पर अगर हम वन कर देते हैं और जीरो कर देंगे तो भी आपका वन वन ही आएगा। ठीक है, तो इसीलिए यहां पर आप न्यूनतम क्या मान सकते हैं, एक और एक, एक रो और एक कॉलम, यही न्यूनतम हो सकता है, इससे कम आपका नहीं हो सकता है। तो ये थे आज के अति महत्वपूर्ण प्रश्न। मैं आशा करता हूं कि आपको यह क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको यह क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर दीजिएगा और ये क्लास कैसी लगी ये भी आप जरूर बताइएगा। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय।